दोस्तों नमस्कार, Singapore Tax Information form का नोटिफिकेशन यदि आपको भी आया है तो इसे अच्छे तरीके से भर लेना चाहिए, क्योंकि हमारी YouTube payment Singapore से होकर ही आती है, इसलिए इसे भरना जरूरी है। तो आइए दोस्तों Singapore Tax Information form भरना सीखते हैं। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे एक व्यूवर का Adsense अकाउंट है। इस पर मैं आपको Singapore Tax Information भरने की पूरी प्रोसेस करके दिखाऊंगा। तो अब यहाँ पर थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करते हुए पेमेंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। पेमेंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब हमें पेमेंट्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों पेमेंट्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमें Singapore Tax Information का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। चूंकि मैंने इनका Singapore Tax Information का नोटिफिकेशन डिसमिस कर दिया था, तो अब वो कहां पर देखने को मिलेगा चलिए बताते हैं। तो दोस्तों अब हमें पेमेंट्स अकाउंट के सामने वाले एरो पर क्लिक करते हुए YouTube India US dollar को सिलेक्ट कर लेना है। तो अब YouTube India US dollar को सिलेक्ट करने के बाद इस पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और मैनेज सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। मैनेज सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इस पेज को भी नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमें Singapore Tax Info का ऑप्शन मिल चुका है। इसके सामने वाले पेंसिल के निशान पर क्लिक करते हुए हमें मैनेज टैक्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम जैसे ही पेंसिल के निशान पर टिक करेंगे तो हमें मैनेज टैक्स इन्फो का ऑप्शन मिल जाएगा, तो उसी पर हमें क्लिक कर लेना है। मैनेज टैक्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आगे हमें नीचे ऐड टैक्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर हमें ऐड टैक्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करते हुए आगे हमें स्टार्ट फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। स्टार्ट फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आगे हमें बिजनेस टाइप के सामने वाले एरो पर क्लिक करते हुए हमें इंडिविजुअल को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम बिजनेस टाइप में इंडिविजुअल को सिलेक्ट कर रहे हैं। और अब नीचे do you have a permanent establishment in Singapore के नीचे नो के सामने वाले बॉक्स पर टिक कर लेना है। तो do you have a permanent establishment in Singapore के ऑप्शन में नो को सिलेक्ट करने के बाद नीचे are you registered for Singapore goods and services tax GST के ऑप्शन में भी हमें नो को सिलेक्ट कर लेना है। और अब नीचे यूनिक एंटिटी नंबर ऑप्शनल है तो इसे छोड़ देना है। और अब नीचे टैक्स एग्जेम्पशंस के सेक्शन में are you eligible for tax exemptions के नीचे यस के सामने वाले बॉक्स पर टिक कर लेना है। यस के सामने वाले बॉक्स पर टिक करने के बाद अब हमें नीचे अपने कंट्री का सिलेक्शन कर लेना है।
अपने कंट्री का सिलेक्शन करने के बाद नीचे हमें अपने पैन कार्ड को अपलोड करना है, जिसका कि फॉर्मेट पीडीएफ, पीएनजी या जेपीईजी होना चाहिए और साइज 50 एमबी से अधिक नहीं होना चाहिए। तो अब यहाँ अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके हम अपने पैन कार्ड को अपलोड कर लेंगे। पैन कार्ड को अपलोड करने के बाद नीचे एक्सपायरेशन डेट में हमें यूएस टैक्स फॉर्म भरते समय हमें जो एक्सपायरी डेट मिली थी उसी को यहाँ पर डाल देना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। दोस्तों वीडियो में कहीं कुछ समझ में ना आया हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं या Whatsapp Message भी कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप स्टेटस देख सकते हैं, इन रिव्यू में है, 2 से 3 घंटे में ये अप्रूव्ड हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं लगभग 1 घंटे में हमारा Singapore Tax Info अप्रूव्ड हो चुका है।